Hello everyone, this is nikita chauhan और आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारा चैनल में। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि ICSE की कॉपी चेकिंग किस तरीके से चल रही है और आप लोग फेल होने वाले हो या फिर नहीं फेल होने वाले, ये मैं आज आप लोग को बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम चल लेते हैं क्लास टेंथ के बारे में बात करने के लिए। तो अगर हम रिकॉर्ड और डेटा देखें, भाई कितनी लड़कियाँ पास हुई, कितने लड़के पास हुए, क्या हमारा ओवरऑल परसेंटेज रहा जो ओवरऑल बच्चे पास हुए एंड टोटल कितने स्टूडेंट्स अपीयर हुए। तो अगर हम देखें तो ट्वेंटी ट्वेंटी टू में और ट्वेंटी ट्वेंटी, भैया पेन बदल लेते हैं, पेन का कलर थोड़ा हमारा ठीक नहीं है। तो हम देखें ट्वेंटी ट्वेंटी टू में एंड ट्वेंटी ट्वेंटी वन में जो हमारे पासिंग परसेंटेज रही है वो ninety nine point nine seven percent, ninety nine point nine eight percent रही है। ये बहुत ही ज़्यादा बड़ी परसेंटेज है जिसमें अप्रॉक्सीमेटली टू लाख बच्चे आपके अपीयर हुए थे आपके एग्जामिनेशन में। अब गर्ल्स एंड बॉयज़ का जो क्राइटेरिया है परसेंटेज का वो ऑलमोस्ट इक्वल ही रहा है, मतलब दोनों इंटेलिजेंट है ICSE Board के बच्चे, भैया बॉयज़ भी उतने इंटेलिजेंट है, गर्ल्स भी उतनी ही इंटेलिजेंट है, आईक्यू लेवल दोनों का ही बढ़िया है। तो मतलब दोनों ही बहुत ही अच्छी परसेंटेज के साथ पास हुए हैं, गर्ल्स भी एंड बॉयज़ भी। लेकिन अगर हम पिछले कुछ सालों की बात कर लें, जैसे कि दो हज़ार सोलह, सत्रह, अट्ठारह और उन्नीस की बात करें, तो आपका ओवरऑल पासिंग जो क्राइटेरिया है, जो परसेंटेज है, वो अट्ठानवे परसेंट के अप्रॉक्सीमेटली रही है। अब यहाँ तो कोविड के लिए मान सकते हैं कि भाई बहुत ही ज़्यादा परसेंटेज में बच्चे पास हुए हैं, लेकिन अगर हम बात करें यहाँ की, मतलब पिछले कुछ सालों की, तो अट्ठानवे परसेंट बच्चे जो हैं पास हुए हैं। और इससे पहले के रिजल्ट्स देखें तो थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन में भाई नाइन्टी फाइव, नाइन्टी वन और सत्तासी परसेंट भी रहा है। तो ये थोड़ा अलार्मिंग है, लेकिन यहाँ तक जाने की सिचुएशन है नहीं भाई। देखो दसवीं में जो आपका पासिंग परसेंटेज रहने वाला है इस साल अप्रॉक्सीमेटली, मुझे ऐसा लगता है कि सत्तानवे से लेकर के अट्ठानवे परसेंट बच्चे जो हैं वो इस बार पास हो जाएंगे। क्लास टेंथ की बात कर लूं, क्लास ट्वेल्थ की अगर मैं बात कर लूं तो क्लास ट्वेल्थ का जो क्राइटेरिया रहा है वो थोड़ा सा डिफरेंट रहा है। जैसे कि हम बात कर लें ट्वेंटी ट्वेंटी टू एंड ट्वेंटी ट्वेंटी वन की, टोटल हमारे जो बच्चे अपीयर होते हैं वो थोड़े से कम रहे हैं ICSE, ICSE board, अ, ट्वेल्थ के लिए, तो नाइन्टी सिक्स थाउजेंड या नाइन्टी फोर थाउजेंड ही बच्चे अपीयर हुए हैं। लेकिन अगर मैं पासिंग परसेंटेज देखूं तो पिछले कुछ सालों में जो पासिंग परसेंटेज थी वो काफ़ी अच्छी थी, ninety nine point three eight percent and ninety nine point seven six percent बच्चे पास हुए। और कहीं ना कहीं कोविड का देखो फ़ायदा लाभ तो हुआ ही है। और जो ये वाले पहला ऐसा बैच है जिसका जो परसेंटेज है वो कोविड के बाद मतलब ओरिजिनल आने वाला है, जो कि ओरिजिनली अपने बोर्ड के एग्जाम्स जिन्होंने दिए हैं। एंड उसके बाद बात कर लें यहाँ पे पिछले कुछ सालों की, तो नाइनटीन में नाइन्टी सेवन, एटीन में नाइन्टी सिक्स, सेवनटीन में नाइन्टी सिक्स एंड सिक्सटीन में नाइन्टी सिक्स एंड नाइन्टी फाइव रहा है रिजल्ट। तो इसको देखते हुए, इसको मद्देनजर, अ, रखते हुए मुझे ऐसा लगता है कि इस बार ICSE में कितने बच्चे पास होने वाले हैं, उनका जो परसेंटेज है वो जाने वाला है क्लास ट्वेल्थ में नाइन्टी टू 97%। तो भैया इस चीज़ के लिए तैयार रखना है ना, क्योंकि अगर तुम लोग उम्मीद रख रहे हो ना कि भैया 99% रिजल्ट जाएगा तो ऐसा होने नहीं वाला है। अब मैंने आप लोगों को बता दिया है कि 10वीं में और 12वीं में आपका पास होने का कितना चांसेस है। अब आप ये देख लो कि आप पास होगे नहीं होगे। रिजल्ट आपका कब आएगा? रिजल्ट आपका आ जाएगा भाई मई के फर्स्ट या सेकेंड वीक में या मिड वे में, मिड मई के अंदर अंदर। तो वीडियो पे कमेंट ज़रूर कर दो, बता दो मेरे को कैसी है, लाइक ज़रूर कर देना, शेयर कर देना और अपने दोस्तों से भी कह देना सब्सक्राइब कर ले, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना एंड अपनी मैम को सपोर्ट करते रहना। तब तक के लिए tata bye bye good bye and दोबारा आऊंगी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज़ के साथ और आपको अपडेट करती रहूंगी मैं विद प्रूफ, जैसे कि इस बार किया है।